प्रेजेंटिंग ठोड़ो एड रुद्रा लाइट, a lighter version of रुद्रा वर्जन 2.0 रुद्रा लाइट को कमपणी ने कुछ स्पेसिफिक कस्टमर्स के लिए डिजाइन किया है, few improvements के साथ और ये future-proof design के साथ आता है और ये comparatively affordable भी है बट इसके लिए company ने इसकी performance के साथ कोई compromise नहीं किया है रुद्रा लाइट basically 2.0 ही है बट ये उसका lighter form है जो single speed के साथ आता है आपको same frame geometry देखने को मिलेगा water slided decals के साथ और 2.0 की तरह इसमें भी 3 color options available है red, black and till green बट इसकी base part ये है कि इसकी future-proof compatible design की वजह से future में अगर आप अपने requirement के अनुसार इसमें कुछ भी add-on कराते हैं जैसे 7-speed gears, metal mud guards, GPS या brake integrated tail light कुछ भी जो 2.0 में available है या फिर future में available होगा वो सब कुछ आप इसमें लगा सकते हैं मतलब light version को आप pro version बना सकते हैं बिना regret किये अगर इसकी build quality की बात करें तो इसकी build quality भी same है इसमें आपको same 17-inch की alloy steel frame देखने को मिलेगा जो काफे study and strong है और ये वाइक अप्टो 125 kg payload उठा सकता है मोटर की अगर बात करें तो इसमें 36 वोल्ट 250 वाट की BLDC rear hub motor देखने को मिलेगा जो maximum 36 nm की टॉर जेनरेट करता है जो कि steep climbing के लिए enough है as you can see steep climbing में कोई दिक्कत नहीं आ रही है इस रुद्रा light के साथ आपको 10H की removable lithium-ion battery मिलेगा और जिसके साथ company 50-60 km का range claim करती है paddle assist के साथ वैसे actual में ये range मिलेगा या नहीं वो आपको बहुत जल पता चल जाएगा जब मैं इसका real time range chase करोंगा क्योंकि review के लिए ये bike मेने पास आने वाली है तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो चैनल के साथ जुरे रहिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखिए एनिवे पैडल असिस्ट के लिए इसके साथ आपको 12 magnet sensor के साथ 3 levels of assistance मिलेगा और जिससे आप इस switch की मदद से access कर पाएंगे इसके अलाबा इसमें cruise mode भी दिया गया है जिसे आप maximum speed that is 25 kmph पे tune कर पाएंगे रुद्रा लाइट एक 26 inches e-bike है इसमें 2.1 inches की nylon tires लगाए गया है जो कि city commuting के लिए ideal है और साथ में जौस को reduce करने के लिए इसमें 100 mm front fork suspension भी दिया गया है वैसे comfort के नजरिये से इसमें और एक चीज इंप्रूब किया गया है वो है इसकी seat पहले company जो seat provide करती थी वह काफी uncomfortable रहता था during long ride but finally company ने इसे सुधारा है और अब company इसके साथ एक broad shop kushning seat दे रही है so I guess इसके साथ अब long riding में कोई दिक्कत नहीं आई इसके अलावा safety के लिए इसमें dual electric disc brakes है basic security के लिए ignition की है electric horn है headlight है और battery status check करने के लिए एक छोड़ा सा LCD display भी इसमें दिया गया है और आखिर में इसकी pricing की बात करें तो इस रुद्रा light की price है 38,000 रूपी बाट अगर आप description में दिये गए मेरा प्रोमो कोड इस्तेमाल करते हैं तो यह आपको 36,000 में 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 जाएगा और साथ में company की और से आपको एक additional surprise भी मिलेगा बाट यह offer December end तक ही सीमीत है तो अगर आपको इसके डिलेटेर जादा जान करें चाहिए तो आप description में दिये गए नंबर पे company को contact कर सकते हैं और हां अगर आपको यह EMI पे चाहिए तो EMI option भी available है तो as I said रुद्रा लाइट को company ने कुछ specific customers के लिए design किया है मतलब जिनको E-cycle के रूप में एक alternative means of transport चाहिए short committing के लिए जो affordable हो easy to use हो simple हो इसमें basic SSL features हो और range भी sufficient हो तो रुद्रा लाइट basically इन लोगो के लिए है बट फिर भी in my opinion present market के इसाफ से मुझे इसका price थोड़ा ज्यादा लगा बट यहां पर company का कहना है कि company ने internally काफिशारी improvements किया है खासकर controller को upgrade किया है ताकि future में कोई भी upgrade हो वो इस light version के साथ compatible हो सके मतलब आप चाहे तो future में अपने light version को pro version में transform कर पाएंगे बिना regret किये इसके अलावा company ने after sale service भी सुधारा है और dose of service को दूसरे cities में भी expand किया है ताकि service को और बहतर बनाया जा सके तो इसलिए price ऐसा है और वैसे यहां पर मैं आपको एक छोटा सा update देना चाहूंगा रुद्रा version 2.0 के बारे में तो update यह है क्योंकि end of year sale चल रहा है तो अगर आप December end से पहले रुद्रा version 2.0 लेते हैं तो इसके साथ आपको brake integrated tail light free of cost दिया जाएगा इसके अलावा अगर आप अपने बाइक में GPS लगाना चाहते हैं तो अब यह option भी available है बैट इसके लिए आपको extra 4000 पे करना पड़ेगा तो यह वीडियो एही तक था यह वीडियो आपको कैसा लगा न कि क आ sum पॉँई आपको अब पीडियो दूएर रूऔ साथ大 और इसके सKayन लाओ पॉँई